नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश कुमार, एनिमल केयर सेंटर में आपका स्वागत है। आज मैं तीसरी वीडियो बनाने जा रहा हूँ lumpy Skin disease के बारे में, जिसका मैंने उपचार के बारे में बताया है। जिस भी भाई ने पीछे की जो वीडियो नहीं देखी है वो जाकर देखे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। ये वीडियो मैंने केवल केवल उपचार के लिए ही बनाई है कि lumpy Skin disease का क्या उपचार है। मैंने अपने सीनियर से राय लेकर इस वीडियो को बनाया है। ये जो Tablet मैं बता रहा हूँ ये आपको आपके घरों में नॉर्मल मिल जाएगी, कोई ज़्यादा Tablet नहीं है, केवल दो Tablet है। पैरासीटामोल या डाइक्लो प्लस, डाइक्लो प्लस पाँच गोली और जो एविल की होती है वो भी पाँच गोली। इन पाँच गोली को लेकर आप पशु को दे दे, किसी भी रूप में पशु को दे दे। आपको lumpy Skin disease दो या तीन घंटे के अंदर उस Tablet का असर आपको दिखना शुरू हो जाएगा। जो फफोले बने हुए हैं शरीर के ऊपर, सूजन वगैरह आया हुआ है, वो धीरे धीरे कम होने लग जाएगा। मैंने इसका रिजल्ट भी देखा है, बहुत अच्छा रहा है। मैंने बहुत सारे पशुओं को दिलाई है ये Tablet, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा रहा है। आप दे सकते हो पाँच Tablet डाइक्लो प्लस की और पाँच Tablet जो होती है एविल, एविल की। और हाँ, जो डाइक्लो प्लस इंजेक्शन आता है उसका दो एम एल लगा सकते हो, जो आपको लगाना है डाइक्लो प्लस I am root में। और जो एविलिन इंजेक्शन आता है वो भी आप दो एम एल लगा सकती हो, स्लो आई वी या I am, उसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा है। एक ही बात है, आप Tablet दे सकते हो या इंजेक्शन लगवा सकते हो या लगा सकते हो, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट भी रहता है। मैंने बहुत सारे पशुओं को ये चीज़ें दिलवाई है तो इसका रिजल्ट अच्छा ही मिला है। तो आप भी अपने घरों में या मेडिकल से आप लेकर इन चीज़ों का उपयोग कर सकते हो। अगर ये बहुत ज़्यादा गंभीर है तो आप, आप डॉक्टर से राय ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि मैं एक ये सस्ता और बढ़िया उपचार बता रहा हूँ ताकि आपको फ़ायदा हो जाए, क्योंकि इसमें लगाने को तो बहुत कुछ लगा सकते हैं। जैसे बीमारी चींचड़ों से फैलती है तो हम आइवरमेक्टिन लगा सकते हैं, तो ये लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है आइवरमेक्टिन, क्योंकि ये आगे से आगे ना फैले। ये बीमारी हवा के माध्यम से या चींचड़ों के माध्यम से, मक्खी मच्छर के माध्यम से ही आगे फैलती है। तो आप इन चीज़ों का भी थोड़ा ध्यान रखें। पशु को एकांत जगह पर बांधे, सब पशुओं से अलग ही बांधे, झुंड में ना बांधे, ताकि ये आगे दूसरे पशुओं में ना फैले।
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि पशुपालक भाइयों को पता चल जाए कि ये बीमारी होती है, ताकि वो जल्दी से जल्दी संचेत हो जाए इस बीमारी से और ट्रीटमेंट शुरू कर दे। धन्यवाद।